जय सियाराम दोस्तों, मैं Rama vlogs Ayodhya से स्वागत करता हूं आपका श्री राम मंदिर आंदोलन के एक बेहद ही बौखला देने वाली वीडियो में, क्योंकि इस वीडियो में श्री राम मंदिर आंदोलन की वो सच्चाइयां बताने वाला हूं जो हम लोगों से छुपाई गई है एवं श्री राम मंदिर निर्माण में कार्य करने वाले मुस्लिम कारीगरों के भ्रांति पूर्वक कथन को भी इस वीडियो में साझा करेंगे। तो दोस्तों, मेरा आपसे एक निवेदन है, भले ही आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब न करें, लेकिन कमेंट बॉक्स में जय सियाराम की हाजिरी जरूर लगाएं और इस वीडियो को पूरे श्रद्धा भाव से आखिरी तक देखें। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, उत्तर प्रदेश के आगरा के कारीगरों ने Ayodhya में अपनी कलाकारी से सबको प्रभावित किया है। दरअसल Ayodhya में बन रहे भगवान श्री राम मंदिर का भव्य उद्घाटन जनवरी 2023 में होना है। इसके लिए दिन रात काम चल रहा है। मंदिर में लगने वाले पत्थरों पर खास तरीके की नक्काशी उकेरी जा रही है एवं इस काम को आगरा के फतेहपुर सीकरी और खेरागढ़ में किया जा रहा है। गांव में पैंसठ शिल्पकार और कारीगर दिन रात मेहनत कर पत्थरों को बेहद खूबसूरत तरीके से तराश रहे हैं। इन पत्थरों में ये कारीगर अपनी कला की जान फूंक रहे हैं तथा भगवान राम के मंदिर को संवारने के काम में जुटे मुस्लिम शिल्पकारों का कहना है कि प्रभु के नाम से उनकी रोजी रोटी चल रही है। दोस्तों, फतेहपुर सीकरी के दूरा और खेरागढ़ के नगला कमाल में हस्तशिल्पियों की कार्यशाला लगी है। इसमें पैंसठ कारीगर काम कर रहे हैं। कार्यशाला के सुपरवाइजर किशन स्वरूप ने बताया कि राम मंदिर में लगने वाला पत्थर राजस्थान के वंशी पहाड़पुर से आता है एवं इन पत्थर को पहले बयाना में लगी स्पीटिंग मशीन से काटा जाता है। इसके बाद पत्थर को कार्यशाला में लाया जाता है और इन पत्थरों को मंदिर के परकोटे के लिए दिन रात कार्य किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि 14 जून से अब तक करीब 5000 घन फीट पत्थर तराश कर Ayodhya भेजा जा चुका है। दोस्तों, हस्तशिल्प कला में फतेहपुर सीकरी का दूरा गांव देश भर में प्रसिद्ध है। यहां से कारीगर देश के कोने-कोने में जाकर अपनी कला का लोहा मनवा चुके हैं। कारीगर धर्मेंद्र कुमार ने बताया कि उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ में फतेहपुर सीकरी के दूरा गांव में तराशे गए हाथियों को लखनऊ भेजा गया था। खेरागढ़ के कारीगर महावीर का कहना है कि प्रभु श्री राम के नाम से उन्हें रोजी रोटी मिल रही है एवं सबसे खास बात यह है कि प्रभु के मंदिर में उनकी कला दिखाई देगी, ये उनके लिए गौरव की बात है। तथा राम मंदिर में लगने वाले पत्थरों में कमल की नक्काशी उकेरी जा रही है, जिसमें छत, पिलर सेट, खरसल कुंभी, कोटासरा, बीम, सिलकढ़ाऊ, दासा, ठेकी आदि गढ़े जा रहे हैं। दोस्तों, कार्यशाला में काम कर रहे हस्तशिल्पकारों के साथ साथ मजदूर भी लगे हैं एवं मेहनताने के तौर पर योग्यतानुसार एक से डेढ़ हजार रुपये प्रतिदिन मिल रहा है। कार्यशाला के कारीगर हमीद खान का कहना है कि उन्हें धर्म और जात से कोई लेना देना नहीं है। ये काम तो राजनैतिक लोग करते हैं, हम लोग गांव के रहने वाले लोग हैं, हमारी सुबह तो राम राम से होती है। भगवान राम के नाम से उन्हें रोजी रोटी मिल रही है। एवं नसरू खान कहते हैं कि वे तो मंदिर और मस्जिद दोनों के लिए मिलकर पत्थर बनाते हैं, यहीं पर मस्जिद के लिए पत्थर तराशते हैं, अब राम मंदिर के लिए भी तराश रहे हैं। इनके साथ साथ रफीक, सद्दाम रहनू खान समेत कई मुस्लिम कारीगर काम कर रहे हैं। इनके साथ महिलाएं भी पत्थरों में रंग भरने का काम करती हैं। दोस्तों, रामलला 22 जनवरी को गर्भगृह में विराजेंगे। लोगों का कई दशक पुराना यह सपना अब साकार होने वाला है। इस सफलता की जितनी खुशी अवध धाम में है, इससे कहीं ज्यादा खुशी धर्म नगरी हरिद्वार में है। एवं प्राण प्रतिष्ठा तिथि तय होते ही यहाँ के लोगों में काफी उत्साह है। दोस्तों, हर वह संत आज उस दिन को याद कर रहा है जब विश्व हिंदू परिषद के अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष अशोक सिंघल, राम मंदिर आंदोलन के प्रणेता कहे जाने वाले गोरक्षपीठाधीश्वर महंत अवैधनाथ, परमहंस रामचंद्र दास जैसे संतों की अध्यक्षता में हुई बैठक में शामिल हुआ करते थे। एवं धर्म नगरी के संत बताते हैं कि यहाँ कई दौर की बैठकें हुई। इनमें मंदिर निर्माण से लेकर मुकदमे की पैरवी तक की पूरी रूपरेखा निर्धारित होती थी। बैठकों में तत्कालीन वह संत शामिल होते थे जिन पर सरकार की ओर से कई तरह के प्रतिबंध लगाए जा चुके थे। वर्ष उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ बानवे के बीच के दशक में श्री राम मंदिर निर्माण की पूरी रूपरेखा इसी धराधाम में तय की गई। संतों में श्री राम लला के प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को लेकर इस कदर उत्साह है कि वह अपने पूर्व निर्धारित कार्यक्रमों में परिवर्तन कर Ayodhya जाने की तैयारी में जुट गए हैं। दोस्तों, आप सभी को बता दें कि उन्नीस में गोरक्ष पीठाधीश्वर महंत सांसद अवैद्यनाथ के नेतृत्व में शुरू हुए आंदोलन को धार देने में विश्व हिंदू परिषद और धर्म नगरी के संतों की अहम भूमिका रही है तथा राम मंदिर आंदोलन के बाद पूरे अभियान की कमान संभाल रहे विश्व हिंदू परिषद के अंतर्राष्ट्रीय अध्यक्ष अशोक सिंघल जब भी कोई योजना बनाते थे तो वह हरिद्वार में बनती रही आश्रम और अखाड़ों के साथ उन्होंने कई दौर के बैठक किए, जिसमें देश भर के संत शामिल होते थे तथा धर्म नगरी में कई बैठकें तो इस तरह भी हुई कि प्रशासनिक इंटेलिजेंस को भी इसकी भनक नहीं लगती थी। हालत यह थी कि अशोक सिंघल के आगमन को लेकर संत किसी तरह की कोई चर्चा तक नहीं करते थे। उस समय तिथि और स्थान का निर्धारण भी इस तरह होता था कि इसकी कानों कान भनक किसी को नहीं लगती थी। उन्नीस सौ बानवे में राम मंदिर आंदोलन के दौरान हुए बाबरी विध्वंस के बाद जितनी भी बैठकें हुईं, इनमें धर्मनगरी के प्रमुख आश्रम और अखाड़े तो शामिल होते ही थे एवं कई मठों के शंकराचार्य भी इसमें आते थे। यहाँ तक कि तुलसी पीठाधीश्वर शंकराचार्य स्वामी रामभद्राचार्य महाराज भी चित्रकूट से इन बैठकों में शामिल होने पहुँचते थे। दोस्तों, प्रभु श्री राम हमारी अस्मिता हैं एवं आने वाले समय में विश्व के अनेक देशों से लोग Ayodhya आएंगे और राम मंदिर का दर्शन करेंगे। समाज हर्षित है, प्रफुल्लित है। राम मंदिर के निर्माण से राष्ट्र और उन्नति करेगा, मजबूत होगा। जो लोग राम मंदिर के आंदोलन में शामिल रहे उनका बहुत बड़ा योगदान है। आज वह शरीर से भले ही नहीं हैं, लेकिन उनका स्मरण करना बहुत जरूरी है। अशोक सिंघल, महंत अवैद्यनाथ, महंत रामचंद्र दास जैसे संतों के नेतृत्व में उन्नीस सौ चौरासी से उन्नीस सौ बानवे के बीच करीब पचास बैठकें हुईं। दोस्तों, श्री राम केवल भारत के नहीं अपितु श्री राम प्रत्येक व्यक्ति के आदर्श हैं। भगवान राम जैसा आदर्श विश्व में नहीं है। विश्व में उनके समानांतर का उदाहरण नहीं दिया जा सकता है। राम का जो मंदिर है वह भारत भूमि में अभीष्ट के रूप में स्थापित होगा। यहाँ पर भगवान राम ने लीलाएं की। उनके मंदिर में विराजमान होने के दौरान प्रधानमंत्री पहुंच रहे हैं। यह गर्व का विषय है। राम जन्मभूमि न्यास का दायित्व है कि इसमें सभी राजनीतिक दलों तथा सभी संप्रदाय और आश्रम अखाड़ों को आयोजन में शामिल करे एवं देश में जितने भी राजनीतिक दल हैं उनका दायित्व है कि राम मंदिर को स्थापित करें। राजनीति के मंदिर को स्थापित करने की आवश्यकता नहीं है। इस बारे में आपके क्या विचार हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।
बली हनुमत की रुचि कर लीला राम भगत की। जय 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 रघुनंदन राम, जय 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 महाबली हनुमान।
दशानन से बलशाली शतानन, अनगिनत बरसाए शिलाखंड। सामना करत लखन रघुराई, और कपीश भी गदा उठाई। उत शठ मायावी भयकारी, राम कपीत सदाचारी। पूर्ण धर्म स्थापना लाई, युद्ध लड़े हनुमत रघुराई।
ये गाथा महाबली हनुमत की, रुचि कर लीला राम भगत की। जय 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 रघुनंदन राम, जय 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 महाबली हनुमान। ये गाथा महाबली हनुमत की, रुचि कर लीला राम भगत की। जय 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 रघुनंदन राम, जय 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 महाबली हनुमान।
दुष्ट दनुज चक्रास्त्रा मारा, किंतु कपीश विफल पर हारा। पवन तनय विपत्ति निवारे, काज सवारे संकट टारे।
ये गाथा महाबली हनुमत की, रुचि कर लीला राम भगत की। जय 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 रघुनंदन राम, जय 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 महाबली हनुमान।